Hello guys, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज एक और नए वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। आज का हमारा टॉपिक है Ethereum Virtual Machine. अच्छा, Ethereum Virtual Machine क्या होती है? ये EVM है, इसको शॉर्ट फॉर्म EVM है। आप आ, वोटिंग वाली EVM नहीं समझेगा, ठीक है। चलें ethereum के बारे में पढ़ते हैं, virtual machine के बारे में कि देखें आप एक नेटवर्क पे हैं, Ethereum blockchain के एक नेटवर्क पे हैं। Blockchain में क्या होता है, सारी नोड्स आपस में कनेक्टेड होती हैं, यानी कि कम्युनिकेशन करती हैं अपनी आपस में, क्योंकि इसमें सेंट्रल कोई सर्वर नहीं होता, ठीक है। सो सर्वर नहीं होने की वजह से हमारे लिए ये फ़ायदा होता है कि सारी ऐप्स या सारे प्रोग्राम, सारे ट्रांजैक्शन नेटवर्क के ऊपर हो होते हैं, ठीक है। समझे आप ने एक प्रोग्राम रन किया जो आपने नेटवर्क पे रन किया, वो सारी नोड्स ने यानी कि पढ़ लिया, यानी कि उसने अपने नोड्स नोड्स या कंप्यूटर के ऊपर चला लिए। तो एक हैकर आता है आपके उस पे Ethereum के Blockchain पे, और वो आके कोशिश करता है कि वो एक वायरस आपके नेटवर्क पे छोड़ दे। तो अब जो भी प्रोग्राम नेटवर्क पे आता है वो नेटवर्क और कंप्यूटर्स और ऑटोमेटिकली नोड्स और ऑटोमेटिकली उसको यूज़ करना शुरू कर देते हैं। तो अभी नेटवर्क पे उसने हैकर ने कोई आपको ऊपर एक वायरस भेज दिया है जिससे आपके कंप्यूटर ने एक्सेप्ट किया और नोट पे काम शुरू कर दिया, कंप्यूटर ने काम शुरू कर दिया उस पर। उससे ये होगा कि आपका डेटा लॉस होने का ख़तरा होगा, होगा नहीं होगा। सो सोचें आ, फिर क्या इससे बचने का क्या तरीका है? तो इसका तरीका ये होता है कि आपने विंडोज़ तो देखी होगी, जैसे अभी हम आप अभी विंडोज़ अगर कंप्यूटर पे ये वीडियो देख रहे हैं तो आपने विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल किया होगा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम आपने विंडोज़ का इंस्टॉल किया है और इसके अंदर EVM क्या देता है हमें, हेल्प आउट क्या करता है कि एक और विंडोज़ समझ लें आप, virtual machine कहते हैं वैसे उसको, आप समझ लें विंडोज़ के अंदर एक और विंडोज़ बना देते हैं, यानी कि virtual machine तैयार कर देते हैं और उसके ऊपर एक और नई विंडोज़ अब यानी कि इंस्टॉल कर लेते हैं, जैसे लिनक्स हो गई, या नहीं विंडोज़ इंस्टॉल नहीं करते, जैसे आप कोई ऑपरेटिंग इंस्टॉल कर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लेते हैं, जैसे वर्चुअल लिनक्स हो गया, काली लिनक्स हो गया, ये आपने पढ़े होंगे, ये नाम बहुत मशहूर है इसलिए मैंने इनके नाम लिए।
इनको इंस्टॉल कर देते हैं। तो ये विंडोज़ के अंदर एक virtual machine बनाते हैं। ऐसे समझ लें विंडोज़ के अंदर एक और विंडोज़ आ जाती है और उस विंडोज़ के ऊपर वो काम करता है, ठीक है, ये नेटवर्क हमारा। तो इससे ये होता है कि अगर अटैकर आपके कंप्यूटर पर अटैक भी करता है, नेटवर्क पर अटैक भी करता है, तो वो virtual machine को ही एक्सेस कर सकता है, ना कि आपकी मेन विंडोज़ जो है जिसमें आपने घर की तस्वीरें या आपका मेन इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह जैसे कोई भी हो, एन आई सी या आपका आधार कार्ड वगैरह जो भी हो, वो सेफ हो, उस तक उसकी रसाई मुमकिन ही नहीं होती। ये है virtual machine का काम ethereum के अंदर। होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.